दोस्तों, आपने kharbooja तो कई बार खाया होगा, लेकिन आपने कभी ऐसा kharbooja खाया है जिसकी कीमत लगभग 10 लाख रुपए प्रति किलो हो? गर्मी के मौसम में kharbooja हमें dehydration से बचाता है, क्योंकि इसका पचानवे फीसदी भाग पानी होता है। साथ ही इस फल में कई तरह के विटामिन और मिनरल पाए जाते हैं, जिसके वजह से इसकी अच्छी डिमांड है। भारत में आजकल खरबूजे और तरबूज का मौसम चल रहा है। इस मौसम में इनका रेट 40 से 80 प्रति किलोग्राम के आसपास होता है, लेकिन जापान में बिकने वाले इस खरबूजे की कीमत लाखों में है। दरअसल जापान में हमेशा से खरबूजे को एक लग्जरी fruits में माना गया है। वैसे सिर्फ kharbooja ही नहीं बल्कि दूसरे फल भी यहाँ काफी महंगे हैं। भारत में लोग जहाँ एक दूसरे के घर जाते हैं तो महंगे महंगे गिफ्ट ले जाते हैं, लेकिन वहीं जापान में लोग एक दूसरे को तोहफे के तौर पर फल देना पसंद करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि जापान में ऐसा क्या है कि फल इतने महंगे होते हैं। आइए जानते हैं कि ऐसा कौन सा kharbooja है जिसकी कीमत सोने से भी ज्यादा है। दुनिया के सबसे महंगे फलों में शुमार इस युबारी खरबूजे को जापान के युबारी क्षेत्र में उगाया जाता है। यहाँ के किसान फल के आकार को और देखने में सुंदरता को लेकर काफी सजग रहते हैं।
इस फल की खेती सिर्फ जापान में ही होती है।
इसके साथ ही इस फल को दूसरे देशों में कम ही निर्यात किया जाता है। इस फल की सबसे खास बात यह है कि इस फल को सीधे सूरज की रोशनी में यानी कि सीधे खेत में नहीं उगाया जाता, बल्कि greenhouse में उगाया जाता है। दरअसल यहाँ के किसान फल के आकार को लेकर बहुत ध्यान देते हैं। अगर फल सही आकार का नहीं होता तो उसे इस्तेमाल में नहीं लाते हैं। उदाहरण के तौर पर होकाइडो खरबूजे को तभी अच्छा माना जाता है जब यह kharbooja आकार में पूरी तरह से गोल दिखाई देता हो। इसके अलावा उसका वजन भी तय मानक में होना चाहिए। जापान में यही चीज दूसरे फलों के साथ भी लागू होती है। जाहिर है कि हर तरबूज एक जैसा नहीं हो सकता। यही कारण है कि जापान में सही आकार के तरबूज न होने के कारण काफी बेकार जाते हैं और सिर्फ गिने चुने तरबूज और खरबूज को ही मार्केट में भेजा जाता है। लिहाजा ये काफी महंगे हो जाते हैं। कई बार तो इन फलों की नीलामी कराई जाती है और इनकी कीमत लाखों में पहुंच जाती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जापान में मिलने वाले एक युबरी कस्तूरी खरबूजे की कीमत भारतीय मुद्रा में 10 लाख होती है। 20 लाख रुपए में दो खरबूजे मिलते हैं। साल 2019 में ये खरबूजे 33 लाख रुपए में नीलाम हुए थे। अंदर से नारंगी दिखने वाला यह फल बेहद मीठा होता है। जापान में युबारी खरबूजे का काफी क्रेज है। हर साल जापान में इन खरबूजों की नीलामी की जाती है। इस साल भी जापान के उत्तरी होकाइडो में केवल दो युबारी खरबूजों को 18 लाख रुपए में खरीदा गया। आपको बता दें कि पिछले साल इससे भी ज्यादा कीमत में इन खरबूजों को नीलाम किया गया था। इस नीलामी के आयोजकों ने कहा कि समान आकार वाले ये युबारी खरबूजे अपने स्वाद और उच्च गुणवत्ता के लिए काफी मशहूर हैं। अच्छे दाम पर नीलामी के लिए इन फलों को एकदम गोल और सुंदर होना बहुत जरूरी है।
आपको बता दें कि इस फल को सम्मान के साथ जोड़कर देखा जाता है। गर्मियों के मौसम का सीजनल फल kharbooja न सिर्फ खाने में स्वादिष्ट होता है बल्कि कई स्वास्थ्य लाभों से भी भरपूर होता है। इस मौसम में जिस तरह हमें शरीर को हाइड्रेट रखने की जरूरत पड़ती है, ठीक उसी प्रकार हमें दिमाग को भी हाइड्रेट रखना होता है। ऐसे में खरबूजे के सेवन से दोनों को संतुलित कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको रोचक लगी होगी। कृपया हमारे चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी ऐसी जानकारियां आप तक पहुंचती रहें।